तो दोस्तों यहाँ पे जिस तरह से हमने ट्रेन नंबर 2142 के बारे में पूरी डिटेल्स में जानकारी दी है, अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बोलिए। सो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय शंकर चौहान स्वागत करता हूं आप सभी का इस gyan गंगा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ट्रेन नंबर 2142 के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों ये गाड़ी पाटलिपुत्र पटना से चलाई जाती है लोकमान्य तिलक टर्मिनस के लिए और इसका नाम Danapur Lokmanya Tilak terminus special train है। और दोस्तों ये कोविड नाइन्टीन के तहत चलाई जा रही है। तो यहाँ पे मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ कि ये ट्रेन कौन से स्टेशन पे कितना बजे पहुँचती है, कितना मिनट का स्टॉपेज होता है, इस ट्रेन में अगर कौन से क्लास का आप टिकट लेते हैं तो कितना उसका किराया आने वाला है। आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला हूं। सो प्लीज़ दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों यहां पे मैं रेलवे के अपडेट और ट्रेन की जानकारी देते रहता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। इस ट्रेन की सारी जानकारी हमने यहाँ पर लिख के रखा हुआ है और यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि क्या इसके स्टॉपेज हैं, क्या कुछ हैं इसके टाइमिंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ट्रेन चलाई जा रही है इक्कीस बयालीस, ये डीएनआर से एलटीटी के लिए चलाई जाती है और इसका नाम डीएनआर एलटीटी स्पेशल ट्रेन है जो कोविड नाइन्टीन के तहत चलाई जा रही है। दोस्तों ये लोकमान्य तिलक टर्मिनल तक चलाई जाती है और ये पीपीटी यानी पाटलिपुत्र से ट्रेन चलाई जाती है। दोस्तों इस ट्रेन से आप सप्ताह में किसी भी दिन सफ़र कर सकते हैं और ये गाड़ी सप्ताह के पूरे दिन चलाई जाती है, जैसे कि सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। यहाँ पे दोस्तों इसके फेयर और क्लासेस यानी यहाँ पे सभी क्लासेस उपलब्ध हैं, जैसे कि first AC, second AC, third AC, sleeper, two citizen यानी चालू के भी कोटा इसमें उपलब्ध है। यहाँ पे अगर इसके किराए की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप फर्स्ट एसी में इसका टिकट लेते हैं तो चार हज़ार पैंसठ रुपये पड़ने वाला है और अगर आप सेकेंड एसी में टिकट लेते हैं तो दो हज़ार तीन सौ पंचानवे रुपये आने वाला है। अगर आप इसका थर्ड एसी में टिकट लेते हैं तो सोलह सौ पैंसठ रुपये लगने वाला है और यहाँ पे अगर आप इसका स्लीपर का टिकट लेते हैं तो छः सौ पैंतीस रुपये स्लीपर का इसका चार्ज है। वहीं आप टू सिटीजन यानी चालू का टिकट लेते हैं तो तीन सौ नब्बे रुपये है। और यहाँ पे अगर तत्काल की बात की जाए तो फर्स्ट एसी में तत्काल नहीं है, सेकंड एसी में जो तत्काल है उसका फेयर है दो हज़ार नौ सौ बीस रुपये। थर्ड एसी में जो तत्काल का किराया है वो है दो हज़ार पचासी रुपये और स्लीपर में जो तत्काल का किराया है वो है आठ सौ तीस रुपये। वहीं अगर आप चालू में तत्काल का टिकट लेते हैं तो चार सौ पाँच रुपये आपको तत्काल के टिकट का देना होगा। इसके बाद दोस्तों ये गाड़ी टोटल सोलह सौ इक्यानवे किलोमीटर की दूरी तय करती है और 28 घंटा 30 मिनट में ये अपने दूरी को तय करती है। यहाँ पे दोस्तों अगर स्टॉपेज की बात की जाए तो यहाँ पे टोटल इसके 14 स्टॉपेज हैं और यहाँ पे कंप्लीट मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन से स्टेशन पे कितना बजे गाड़ी पहुँचती है। तो दोस्तों ये गाड़ी पाटलिपुत्र पटना से चलती है और यहाँ पे इसका जो दूसरा स्टॉप होता है वो होता है दानापुर। दानापुर में आपको ग्यारह बज के पाँच मिनट पे पहुँचाती है और यहाँ पे इसका दो मिनट का स्टॉप होता है। इसके बाद दोस्तों इसका तीसरा स्टॉप आता है जो कि है आरा जंक्शन और यहाँ पे आपको ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट पे पहुँचाती है, दो मिनट का इसका यहाँ पे स्टॉप होता है।
गाड़ी 46 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इस-, इसके बाद जो इसका चौथा स्टॉप होता है जो कि है Buxar, और Buxar बारह बज के तीस मिनट पे पहुंचाती है और यहाँ पे दो मिनट का इसका स्टॉप हो जाता है और यहाँ तक ये गाड़ी 114 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका जमनिया स्टॉप आता है और जमनिया तेरह बज के ग्यारह मिनट पे यानी एक बज के ग्यारह मिनट पे पहुंचाती है और इसका दो मिनट का इसका स्टॉप हो जाता है और यहाँ पे एक सौ चौंसठ किलोमीटर की दूरी तय करती है और यहाँ तक ये गाड़ी बिहार में चलती है। इसके बाद दोस्तों जिसका इसका दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन जो स्टॉप आता है जो कि है यूपी में, और यहाँ पे दोस्तों चौदह बज के बत्तीस मिनट पे गाड़ी पहुँचाती है यानी दो बजे, और यहाँ पे इसका पंद्रह मिनट का स्टॉप होता है और दो सौ आठ किलोमीटर की दूरी ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद इसका सात नंबर जो स्टॉप आता है जो कि है प्रयागराज छिवकी, और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी सोलह बज के पचास मिनट पे पहुँचाती है यानी चार बज के पचास मिनट पे गाड़ी पहुँचाती है और दो मिनट का इसका स्टॉप होता है। यहाँ पे तीन सौ बावन किलोमीटर की दूरी गाड़ी ये तय करती है। इसके बाद दोस्तों जिसका अगला स्टॉप आता है जो कि है सतना, और सतना पड़ता है मध्य प्रदेश में, और मध्य प्रदेश में ये गाड़ी आपको बीस बजे यानी आठ बजे पहुंचाती है। दस मिनट का इसका यहाँ पे स्टॉप होता है और 521 किलोमीटर की दूरी ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद इसका नौ नंबर स्टॉप आता है और ये सब स्टॉप काफ़ी दूर दूर हैं और ये पड़ता है Jabalpur. Jabalpur में दोस्तों गाड़ी आपको तेईस बजे पहुंचाती है यानी ग्यारह बजे, और यहाँ पे दस मिनट का स्टॉप होता है। सात सौ दस किलोमीटर की दूरी गाड़ी ये तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका दसवां नंबर स्टॉप आता है जो कि है महाराष्ट्र में, और वो है Bhusaval जंक्शन। बीच में बहुत सारे स्टॉपेज हैं जहां पे इनके स्टॉप नहीं दिए गए हैं। यहाँ पे दोस्तों गाड़ी आपको सुबह के सात बज के पाँच मिनट पे पहुंचाती है Bhusaval में। यहाँ पे पाँच मिनट का स्टॉप होता है और गाड़ी बारह सौ तिरसठ किलोमीटर की दूरी तय करती है और यहाँ पे इस गाड़ी को दूसरा दिन लग जाता है। इसके बाद दोस्तों इसका ग्यारह नंबर स्टॉप आता है जो कि है Manmad जंक्शन, और नौ बज के तेईस मिनट पे पहुंचाती है और यहाँ पे इसका दो मिनट का स्टॉप होता है और चौदह सौ छियालीस किलोमीटर की दूरी ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका अगला स्टॉप आता है जो कि है बारह नंबर, और ये है Nasik Road, और Nasik Road आपको दस बज के पच्चीस मिनट पे गाड़ी पहुंचाती है। यहाँ पे तीन मिनट का स्टॉप होता है और पंद्रह सौ बीस किलोमीटर की दूरी ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका तेरह नंबर स्टॉप आता है जो कि है Kalyan Jn, और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी तेरह बज के बयालीस मिनट पे पहुंचाती है यानी एक बज के बयालीस मिनट पे, और यहाँ पे तीन मिनट का इसका स्टॉप होता है और सोलह सौ तिरपन किलोमीटर की दूरी ये गाड़ी। इसके बाद दोस्तों इसका स्टॉप आता है चौदह नंबर जो कि है लास्ट, और ये गाड़ी लोकमान्य तिलक टर्मिनस फाइनली पहुंच जाती है। यहाँ पे पंद्रह बज के पंद्रह मिनट पे इसका स्टॉप है यानी तीन बज के पंद्रह मिनट पे, और यहाँ तक दोस्तों ये गाड़ी सोलह सौ इक्यानवे किलोमीटर की दूरी तय करती है। टोटल इस गाड़ी को अपनी दूरी तय करने में दो दिन लग जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जिस तरह से हमने ट्रेन नंबर इक्कीस बयालीस के बारे में पूरी डिटेल्स में जानकारी दी है, अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बोलिए, मैं उसके ऊपर भी अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। सो दोस्तों फाइनली आज की इस वीडियो में यही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।